और बांगलादेश के दौरे पर आमी चीफ जनरल मनोज पांडे बांगलादेश से द्विपक्षिये रक्षा स्थायोग बढ़ाने पर जोर रहेगा बांगलादेश के तीनों सेना प्रमुखों से मिल सकते हैं आमी चीफ आमिश चीफ बनने के बाद जनरल मनोज पांडे की पहली बांगलादेश यात्रा है ये बांगलादेश में हिंसा के बीच सेना प्रमुक जनरल मनोज पांडे बांगलादेश के दौरे पर है इस यात्रा में द WIPAKSHY रक्षो और सुरक्षा स्योग को और बढ़ाने पर जोड दिया जाएगा ये उनकी सेना प्रमुक का बद समालने के बाद पहली विदेश यात्रा है बताया जाता है कि सेना प्रमुक बांगलेश की तीनों सेनाओं के प्रमुकों से आमने सामने बात कर सकते हैं और देश के वरिष्ट नेताओं से भी मुलाकात करेंगे जनरल पांडे बांगलेश मुक्ती संग्राम के शहीदों के एक समारक पर शधांजली देंगे साथी बांगलेदेश इंस्टिटूट आफ पीस सपोर्ट एंड ट्रेनिंग ऑप्रेशन्स के सदस्यों से भी बाचीत कर सकते हैं आपको बता दे कि बांगलेदेश में फेस्बुक पर धार्मिक पोस्ट करने के बाद हिंसा का मामला सामने आया है पोस्ट से भड़की कटरपंतियों ने पोस्ट करने वाले युवक के घर को आपके हवाले कर दिया बवाल बढ़ने के बाद भीड ने एक मंदिर को निशाना बनाया घटना नरैल जिले के लोहागरा गाउं की बताई जाती है हिंसा की घटना के बीच पहुची पोलिस को भीड को हटाने के लिए हवाई फाइरिंग भी करनी पड़ी